Hello everyone, welcome to Unacademy. तो देखिए अब एग्जाम में फाइव डेज रह गया है, तो लास्ट मोमेंट्स पे आपको क्या करना है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपके साथ डिस्कस करते हैं आज के session में, राइट। तो सबसे पहला पॉइंट अभी जनरली जो स्टूडेंट्स के दिमाग में रहता है, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करना है आपको, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। आप लोगों ने जो भी चीज़ें अभी तक पढ़ रखा है, राइट, उसको जो है एग्जाम में लेकर के जाना है बेटा, ठीक है। तो कैसे लेकर के जाना है, तो अभी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, रिवीजन, राइट। तो रिवीजन कैसे करना है बेटा, रिवीजन आपने जो भी शॉर्ट नोट्स बना रखा है, राइट, जब आप टेस्ट सीरीज देते थे वहां पे जो मिस्टेक्स होते थे वो आपने जो नोट डाउन कर रखा है, राइट, उन सारी चीजों को लेकर के रिवाइज करते रहना है। उस उन सब कॉन्सेप्ट को रिवाइज नहीं करिए आप इस समय, ठीक है, नहीं करेंगे तो भी चलेगा। जो ऑलरेडी फाइव टू सिक्स टाइम्स आपने रिवाइज कर रखा है और जिस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या आता है वो देखते आप एक बार में सॉल्व कर लेते हैं, राइट। तो वो अब आपके लिए नेचुरल हो चुका है। उन सारे कॉन्सेप्ट को रिवाइज करिए जो जनरली आप भूल रहे हैं, इंपॉर्टेंट है और जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके नहीं बन रहे थे, वो सारे कॉन्सेप्ट आपको इस समय रिवाइज करना है बेटा, राइट। और अपना टाइम सेव करना है, सब कुछ रिवीजन करने के चक्कर में नहीं रहना है, राइट। प्रैक्टिस क्या करना है बेटा, प्रैक्टिस आपको अभी पांच दिन जो बचे हुए हैं तो आपको ये ट्राई करना है, जिनका पेपर नाइन थर्टी से ट्वेल्व थर्टी है इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट्स, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले स्टूडेंट्स का टू थर्टी टू फाइव थर्टी है, तो उस टाइम ड्यूरेशन में आपको जो है ट्राई करना है कि मिनिमम एक फुल लेंथ टेस्ट दीजिए, दो अगर देते हैं तो अच्छा रहेगा, सो that आपका जो ये कंटिन्यूटी है, जो आपने जो टेस्ट अभी जो फुल लेंथ टेस्ट देते आ रहे थे, ये जो कंटिन्यूटी है वो ब्रेक ना हो, राइट। और इस चीज को जो है आप एग्जामिनेशन में लेकर के जा सकें, ठीक है। तो <clears throat> और जब आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं तो एक चीज ध्यान रखिएगा, जो ऑलरेडी क्वेश्चंस आपने कई बार सॉल्व कर रखे हैं वो उन सारे क्वेश्चंस को रिवाइज मत करिएगा अभी, राइट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है बेटा, जो आप लोगों ने अपना ये सोने की आदत डिस्टर्ब कर रखा है, जो स्लीप साइकिल है उसको मेंटेन कर लीजिए ये फाइव डेज में, राइट। क्यों? क्योंकि आपका जो एग्जाम है मॉर्निंग session में या आफ्टरनून session में, आपका जो है सोने का जो हैबिट जो है डिस्टर्ब हो रखा है। पता चले कि एग्जाम से जस्ट पहले आपको नींद ही नहीं आ रहा है। अब जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठेंगे, राइट, एक तो आपके पास एग्जामिनेशन का प्रेशर, ऊपर से आप प्रॉपरली अगर आप सो के नहीं गए हो तो उस केस में क्या होगा कि मैक्सिमम चांसेस रहेंगे मिस्टेक्स के, सिली मिस्टेक्स के। तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए अभी से आपको ये जो पांच दिन बचा है अपना जो है ये स्लीपिंग हैबिट इंप्रूव कर लेना है, सही कर लेना है, सो that आगे आपको वहां पे प्रॉब्लम ना हो, राइट। तो इन सारी चीजों का ध्यान रखिए। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है आपको, सेल्फ बिलीफ, अपने ऊपर विश्वास रखना बेटा, ठीक है। क्योंकि आपने थ्रू आउट द ईयर, कुछ लोग दो साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, आपने प्रिपरेशन कर रखा है। अब क्या है कि इस समय आकर के अपना कॉन्फिडेंस जो है डाउन नहीं करना है, दूसरों की बात नहीं सुनना है, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है दूसरों की बात सुनकर के। कुछ स्टूडेंट्स बोलेंगे आपसे, आपके फ्रेंड्स ही बोलेंगे हमने फाइव टाइम्स रिवाइज कर, हमने सेवन टाइम्स रिवाइज कर लिया, हमारे टेस्ट में इतने मार्क्स आ रहे हैं, राइट। तो उनकी बात सुनकर के आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, ठीक है। उनके आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, आप अपना देखिए, ठीक है, आप अपना देखिए और अपने रिवीजन पे फोकस करिए, ठीक है। हो सकता है कि आपका एक बार का रिवीजन उनके तीन बार के रिवीजन के बराबर हो सकता है, ठीक है। तो सबका अपना अलग अलग स्ट्रेंथ है बेटा, ठीक है। तो इसलिए दूसरों के जो है बात को नहीं सुनना है, अपना जो है कॉन्फिडेंस लेवल को मेंटेन रखना है, राइट। आप डेफिनेटली अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको आप याद रखिएगा और इस इन सारी चीजों को जो है आप कंटिन्यू करके एग्जाम में लेकर के जाइएगा, राइट। चलिए, तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जो 2024 2025 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि थर्टी फर्स्ट जनवरी तक जो है ये ऑफर है वो एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक है। तो जो भी लोग अगर एडमिशन लेना चाह रहे हैं फॉर 2024 2025 एस्पिरेंट्स, तो उनको थर्टी थर्टी परसेंट तक का जो है सेविंग कर सकते हैं अगर ये कोड यूज करके सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं। ऑलरेडी बैचेज स्टार्ट हो रखे हैं 28 से, राइट। 28 से जो बैच स्टार्ट हो रखा है बुनियाद और उड़ान बैच, आप लोग इसका हिस्सा बन सकते हैं बेटा सब्सक्रिप्शन लेने के बाद से, राइट। किसी को फाइनेंशियल इशू है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं बेटा, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, राइट। चलिए, ओके, तो <clears throat> मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट session में। नेक्स्ट session में <clears throat> आपसे मिलते हैं और जो स्टार्ट होने वाला है फरवरी फर्स्ट से आपके लिए जो session स्टार्ट होने वाला है इस चैनल पे स्टार्ट होने वाला है, जो जिसमें आपसे कॉन्सेप्ट डिस्कस किए जाएंगे और किस टॉपिक से रिलेटेड वो कॉन्सेप्ट है वो सारी चीज़ें उसमें मेंशन किया जाएगा। तो उस session को आप लोग ज़रूर अटेंड करिएगा, वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। Okay, thank you.